नमस्कार दोस्तों, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। आज न्यूज आती है इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से, जहां पे इलेक्शन कमीशन ने आज सारा डेटा दे दिया है electoral bonds के अराउंड। अब याद कीजिए, पिछले दो तीन हफ्तों से, चार हफ्तों से election commission, elections, electoral bonds, SBI, इन सब के अराउंड काफी कुछ न्यूज चर्चा में खूब आई है। हमें सब जानना है सर क्या होता है। अब हमें यह पता है कि एक स्कीम आई थी electoral bond scheme. कईयों को जिनको नहीं पता है तो उनके लिए बता दें कि electoral bond एक तरीके से एक दस्तावेज है, एक डॉक्यूमेंट है, एक खाली कागज का टुकड़ा है जिसपे यह लिखा होता है कि इस डॉक्यूमेंट की कीमत कितनी है। अब electoral bond दस रुपए का भी हो सकता है, एक लाख का भी हो सकता है, दस लाख का हो सकता है, एक करोड़ का भी हो सकता है। तो electoral bond एक स्कीम आई थी, बहुत समय पहले आई थी, पांच छह साल हो चुके हैं उसके। अब जब ये स्कीम आई थी तो इसमें यह था कि एक बैंक द्वारा एक बैंक द्वारा ये, ये बॉन्ड जो होंगे ये इशू किए जाएंगे और ये कोई खरीद सकता है और फिर इन बॉन्ड को कोई पार्टी एनकैश करा सकती है। मतलब क्या हुआ कि एसबीआई के पास ये सारे बॉन्ड हैं। अब कोई भी शख्स, कोई भी इंडिविजुअल, कोई कंपनी एसबीआई के पास आ सकती है और ये बोलेगी कि सर हमें आप एक लाख रुपए का बॉन्ड दे दीजिए, electoral bond. एसबीआई उनको वो बॉन्ड इशू कर देगी एक लाख रुपए लेके। अब ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड कोई भी शख्स या कोई भी इंडिविजुअल जिसने खरीदा है ये, वो किसी भी पार्टी को या किसी पॉलिटिकल पार्टी को दे सकता है, ये कह के कि आप इस बॉन्ड को एनकैश करा लेना एसबीआई से ही। अब ये, अब फिर पॉलिटिकल पार्टी फिर एसबीआई के पास आएगी, एसबीआई को वो बॉन्ड दिखाएगी और एसबीआई उनको उतने कीमत का पैसे दे देगी। ये थी electoral bond scheme. अब इस electoral bond scheme के अराउंड काफी सारे क्वेश्चन उठे, जया ठाकुर जी ने, सब लोगों ने केस किया, एडीआर ने केस किया सुप्रीम कोर्ट में। फैसला आता है पंद्रह फेब को, इसी साल फिफ्टींथ फेब को, जब सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ये जो स्कीम है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, नल एंड वॉइड, नहीं चल सकती। और electoral bond scheme के साथ ही जो जो और भी इनकम टैक्स एक्ट में, कंपनीज एक्ट में जो जो प्रावधान अमेंड हुए थे, जो जो अमेंडमेंट्स आए थे, सबके सब नल एंड वॉइड, नहीं चलेंगे। ये राइट टू प्राइवेसी का उल्लंघन है, पहली बात, राइट टू इंफॉर्मेशन का उल्लंघन है, आर्टिकल नाइनटीन का उल्लंघन है, नहीं हो सकता। ठीक है, फिर एसबीआई ने मांगा था, एसबीआई ने बोला था कि ठीक है फिर हमें बताइए क्या करना है। अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप सारा का सारा डेटा जो है आप पब्लिक कीजिए, आप इलेक्शन, आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को ये सारा डेटा दीजिए, इलेक्शन कमीशन अपनी वेबसाइट पर डालेगा इस डेटा को। डेटा आ जाता है चौदह मार्च को, आज डेटा आया। ये डेटा क्या है? डेटा इसमें जानकारी में यह है कि कौन परचेजर है, किसने ये सारे बॉन्ड खरीदे थे और कौन सी नेम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी है, उन, तो उन पार्टीज ने कितने कितने में ये बॉन्ड खरीदा है, पैसे लिए, जो भी हुआ है। ठीक है, अब ये डेटा आ गया। इसके बाद सोचने वाली बात यह है कि एसबीआई ने जब टाइमलाइन के लिए कुछ समय मांगा था, अभी बोला था इन्होंने छह मार्च को कि सर हम चाहते हैं हमें थोड़ा और समय मिल जाए, हम थोड़ी सी टाइमलाइन हम आगे चाहते हैं क्योंकि हम आपको डेटा मैच करा के दे देंगे।
मैच करा के मीन्स क्या होता है कि किस कि कौन सा बॉन्ड किस शख्स ने खरीदा और और उस बॉन्ड को किसने इनकैश कराया, ये दोनों इंफॉर्मेशन अलग अलग रखी हुई थी। हम चाहते थे कि आप कि हम इसको मैच कर दें तब आप इसको अपना पब्लिश कर दें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, आपके पास समय नहीं है, आप डेटा को बाहर निकालिए बस, इलेक्शन से पहले। इलेक्शन के बाद आप रिलीज करोगे उससे उससे फिर फर्क नहीं, उससे फिर हमें फायदा नहीं होगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, एसबीआई ने डेटा आज निकाल दिया। अब एसबीआई ने जो डेटा निकाला है, ये डेटा ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज्यादा इससे कुछ ग्राउंड चेक, मतलब ग्राउंड ब्रेकिंग इसमें चेंज आ गया, सब कुछ आ गया। जो आज जो डेटा आया उसमें बस ये पता चला कि अच्छा कई सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जिन्होंने ये खरीदा है, सारे बॉन्ड खरीदे, वेदांता, ग्रासिम, डीएलएफ, इसके बाद आ, सन फार्मा, जिंदल, बजाज, सार, बहुत सारी कंपनीज ने ये बॉन्ड्स खरीदे हैं, दस लाख के, एक लाख के, दस हजार के और एक, एक करोड़ के भी। और almost all, almost all major political parties ने इस, आ, इस बॉन्ड स्कीम के तहत अपने आप डोनेशन पाए हैं अपने लिए, जिसमें भाई अब, अब सारी पार्टियां बीजेपी, कांग्रेस, टीएमसी, बीआरएस, एआईडीएमके, सब तरह की पार्टी इसमें आती है। ठीक है, डेटा बाहर आया। डेटा बाहर आने के बाद क्या कुछ इसके, क्या कुछ इसके अराउंड कुछ और जानकारी मिली, कुछ और समझ में आया, कैसे आया डेटा बाहर, क्या हुआ था, यह समझ में आया कि जब ये स्कीम अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर हो गई, ठीक है, पंद्रह फेब को ये तो खत्म हो गई, ठीक है, इस, इस स्कीम का दी एंड हो गया। अब इसके बाद इलेक्शन कमीशन के ऊपर जिम्मेदारी थी कि एसबीआई से डेटा लेके आप करो पब्लिश। अच्छा, फिर एसबीआई ने कैसे दिया डेटा? एसबीआई ने दो पासवर्ड प्रोटेक्टेड पीडीएफ दी। पासवर्ड प्रोटेक्टेड, पासवर्ड यानी उनके ऊपर पहले पासवर्ड डाला जाएगा तब जाके वो पीडीएफ खुलेगी। ये पीडीएफ इन्होंने पेन ड्राइव में डाल के दी और इन्होंने कहा कि इसके साथ ही एक लिफाफा और है, सीलबंद लिफाफा, इस लिफाफे में एनवेलप में पासवर्ड लिखे हुए हैं जिनके तहत आप, आप इन पीडीएफ को खोल सकेंगे, देख सकेंगे। ठीक है, फिर ये डेटा पब्लिक हो जाता है। फिर ECI इस, फिर इस, फिर पीडीएफ को लेती है और इसको अपने, और इसको अपने डाल, फिर तो फिर अपनी वेबसाइट पे डाल देती है। ठीक है, अब यहां पे क्या क्या ऐसा डेटा जो सीक्रेट था, क्या प्रॉब्लम आ रही थी, क्यों इसके पीछे इतना अराउंड कंट्रोवर्सी है, पूरी समझते हैं। जब हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में केस गया था तो केस किन मुद्दों पे गया, पहली बात तो हमें ये बताओ कौन सी डेट को परचेज हुआ electoral bond, पहली बात। दूसरी चीज, क्या नाम है बायर का, किसने खरीदा है। तीसरी चीज, कितने का खरीदा है, डिनोमिनेशन ऑफ electoral bond, कितने, दस हजार का, एक लाख का, सौ रुपए का, एक करोड़ का, जो भी है सब बताइए। चौथी चीज हमें यह बताइए, detail of the political party जिन्होंने रिसीव किया है donation through this, through these bonds. ये सब कुछ ईबीएस स्कीम के तहत डिस्क्लोज नहीं हो सकता था, गोपनीय रखा जाना था, गुप्त रहता था, ये डेटा बाहर नहीं आता था। ये चारों की चारों चीजें बाहर आ गई। अब जब बाहर आई, ये सब कुछ बाहर आता है, आज समझ में आया कि अच्छा ठीक है, ये डेटा आया है। अब ये जो इंफॉर्मेशन है ये आरटीआई के द्वारा मांगी गई थी और आरटीआई डाली थी एक कोमोडोर लोकेश भाटी जी ने। अच्छा ठीक है, लोकेश बत्रा जी ने, तो ये कोमोडोर थे अभी रिटायर्ड, इन्होंने ये आरटीआई डाली, तो, तो आ, फिर इलेक्शन कमीशन ने इनको डेटा दिया कि डेटा ये दिया कि 2017 18, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22 23, 22 23, इन सारे ईयर्स में आप देखेंगे तो <clears throat> BJP को तो काफी बेनिफिट हुआ है, डिस्प्रोपोर्शनेट बेनिफिट हुआ है, ठीक है, बहुत कुछ होता है। ये कोविड वाला ईयर है 2020-21, तो यहाँ पे हम इसको काउंट नहीं करते कि यहाँ पे फिर ज्यादा अपनी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं काफी इतनी ज्यादा नॉर्मलाइज नहीं रही थी, तो 2020-21 का डेटा बहुत ही कम है। अब जब ये आती है इंफॉर्मेशन बाहर, दोनों पीडीएफ बाहर आ जाती हैं, यहां पता चलता है चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, टीएमसी, बीजेडी, डीएमके, बीआरएस, वाईएसआरसीपी, सबकी सब, इवन आम आदमी पार्टी, जेडीयू, समाजवादी पार्टी, सबने इस electoral bond scheme के तहत डोनेशन लिया है। अब 14 करोड़ लिया समाजवादी पार्टी ने, ठीक है, 14 करोड़ से 24 करोड़, 48 करोड़, 100 करोड़, 150 करोड़, 382 करोड़, 1000 करोड़, 1122 करोड़ कांग्रेस और 6500 करोड़ भाजपा। ऐसे करके डेटा मिला कि इतनी सारी पार्टीज ने इतना इतने इतने तरीके से डेटा अपना ये सॉरी बॉन्ड के तहत पैसे से डोनेशन लिया है, पैसे की डोनेशन ली है। अब ऐसे भी कुछ बॉन्ड्स थे जो एनकैश नहीं हुए थे, मतलब पॉलिटिकल पार्टीज के पास कुछ बॉन्ड्स थे जो कि वो रिडीम नहीं करा पाए या वो जिसे कहते हैं कि उसको एनकैश नहीं करा पाए, तो अब वो तो अब उन बॉन्ड्स का क्या हुआ? तो क्या होता है, एसबीआई ने बताया, यही बात बताई कि जो जो बॉन्ड्स एनकैश नहीं हुए, जो जो दस्तावेज जो ये वाले electoral bonds थे जो एनकैश नहीं हुए, हमने उन सारे बॉन्ड्स को उठा के डाला है prime minister's national relief fund में, जो हमारे देश का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष होता है, जिसमें से हमारा सारा पैसा निकलता है जब हमारे देश में कोई आपदा आती है, डिजास्टर होता है, जब कहीं पे हमारे ऐसे रिलीफ हमारी फोर्सेस काम करती हैं, चाहे एनडीआरएफ हो, एसडीआरएफ हो, तब इस पीएमएनआरएफ से पैसा निकाला जाता है और उस राहत कार्य के लिए वो पैसा यूज होता है। ये एसबीआई ने बताया कि ऐसे भी बॉन्ड्स थे जो एनकैश नहीं हुए थे, वो बॉन्ड्स सारे के सारे, वो पूरी रकम यहां चली गई है। अब वो अब तो अब तो वो तो अच्छे काम में रही है, ठीक है। पीएमएनआरएफ के लिए एक पॉइंट हमेशा याद रहना चाहिए कि पीएमएनआरएफ एक वॉलंटरी, हम अपनी सतह मर्जी से हम इसमें डोनेशन देते हैं, कोई भी दे सकता है, चाहे इंडिविजुअल हो, कोई भी शख्स या कोई एंटिटी, कोई अपना कॉमर्शियल ग्रुप हो, कोई कंपनी हो, ये लोग इसमें दे सकते हैं, चाहे वो इंडिविजुअल कोई कोई शख्स इंसान हो, कुछ भी हो, या और भी लोग। अच्छा ठीक है, एसबीआई ने यही बता दिया कि सर ऐसा जो जो बॉन्ड्स थे, जो जो हमने देखा कि एनकैश नहीं हुए, वो सारे के सारे बॉन्ड यहां चले गए। एक और न्यूज, इसके अलावा भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आज ही आज में एक पिटीशन फिर डाली है सुप्रीम कोर्ट में कि सर हम चाहते हैं जो आपने electoral bond case में जो ऑर्डर दिया था उसमें आप थोड़ी सी मॉडिफिकेशन कर दें। क्या मॉडिफिकेशन करनी है, प्ली क्या है, पिटीशन क्या है, इसमें और डेवलपमेंट अभी आने वाला है, आएगा। बस ये पता चल गया कि हाँ फिफ्टींथ मार्च को ही 2024 को, यानी कल के दिन चीफ जस्टिस जी की कोर्ट बैठेगी और एक बेंच बैठेगी जिसमें जिस ये तो जिसमें खन्नी तो जिसमें खन्ना सर भी हैं, सारे के सारे लोग हैं, बी आर गवई जी भी हैं, जेबी पारडीवाला जी भी हैं, मनोज मिश्रा जी भी हैं, सबके सब ये केस सुनेंगे। कल के दिन ये बेंच बैठेगी और कोई जो जो ECI की जो पिटीशन है कि हमें तब्दीली चाहिए आपके ऑर्डर में, कोई अब कोई अब और कुछ मोटिवेशन हो सकता है, वो होना चाहिए, ठीक है। तो अब वो पिटीशन डल चुकी है, कल बेंच बैठेगी इस न्यूज पे और ना कुछ और कुछ ना कुछ डेवलपमेंट होगा ही होगा। बस ये बात समझ में आई कि ठीक है, इतने ज्यादा डेटा आने के बाद भी जो ये लिस्ट आई है ये तीन सौ, थ्री हंड्रेड प्लस पेजेस की है, जिसमें एक लिस्ट है जिसमें यह लिखा है कि परचेजर कौन है, किसने खरीदा है, और एक 400 पेजेस की, 400 प्लस पेजेस की एक और लिस्ट है जिसमें लिखा है कि इन बॉन्ड्स को एनकैश किसने कराया है, ठीक है, पैसा इनसे किसने बनाया है, सारी पार्टी के नाम उसमें उल्लेख है, सब कुछ है, ECI की वेबसाइट पे है, सारे न्यूज मीडिया, सारे आउटलेट्स ने वो पीडीएफ अपने अपने लिंक लगा के अपने लगा रखी है, हमारे यहाँ भी लिंक लगी हुई है, आप जा सकते हैं पीडब्ल्यू OnlyIAS पे। और विद दिस हम इस न्यूज को करते हैं यहाँ पॉज, इसमें और कुछ डेवलपमेंट आएगा हम उसको फिर टेकअप करेंगे। Till then keep studying, stay safe, good night.